In this video we learn about fuels. What are fuels? Fuels क्या होता है? जिस तरह से बॉडी को वर्क करने के लिए खाना चाहिए क्योंकि वहाँ से एनर्जी मिलता है, ठीक उसी तरह से किसी भी मशीन को फ्यूल चाहिए होता है ताकि वो बर्न करके एनर्जी प्रोड्यूस करे। Food can be thought of as a fuel for for our body because body को एनर्जी कौन देता है? फूड देता है। तो अब अगर फ्यूल्स का बात करें तो फ्यूल्स तीन स्टेट में एग्जिस्ट करता है, solid, liquid and gaseous form में। सॉलिड फ्यूल्स जैसे वुड, कोल, कोक, ये सब। लिक्विड फ्यूल्स मतलब केरोसिन, पेट्रोल, डीजल, और गैशियस फॉर्म में एलपीजी, सीएनजी एंड पीएनजी। सबका फुल फॉर्म्स लर्न करना होगा। And biogas. So you'll have to learn the examples and the full forms. तो फ्यूल का क्या काम होता है? जब कोई भी फ्यूल बर्न होता है तो वो एनर्जी प्रोवाइड करता है, और एनर्जी बहुत सारे काम के लिए चाहिए, जैसे खाना बनाने के लिए, ट्रेन मूव करने के लिए, ऑटोमोबाइल्स मतलब व्हीकल्स और एरोप्लेन्स वगैरह सब कुछ कब चलेगा? जब उसको एनर्जी मिलेगा। इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए और बहुत सारा मशीन्स यूज करने के लिए। तो डेली लाइफ में हम लोग बिना एनर्जी के अपना लाइफ को इमेजिन नहीं कर सकते हैं। That is why we need fuels. What are domestic fuels? वो फ्यूल्स जो घर के काम में आता है उसको डोमेस्टिक फ्यूल्स बोलते हैं, जैसे खाना बनाने वगैरह के लिए। तो पहले काउडंग केक्स, कोल, केरोसिन ये सब चीज़ से बनाया जाता था खाना वगैरह। विलेजेस में अभी भी बनाया जाता है, लेकिन अब एलपीजी, पीएनजी, बायोगैस ये सब का यूज़ होने लगा क्योंकि ये सब क्लीनर फ्यूल्स है। जब हम लोग घर में अपने स्टोव को ऑन करते हैं तो धुआं निक-, मतलब उसमें से फ्लेम निकलता है, लेकिन स्मोक भी नहीं निकलता है, और जब हम लोग बंद कर देते हैं तो कुछ जला हुआ रहता भी नहीं है। लेकिन अगर हम लोग कोल जलाएंगे तो इतना धुआं निकलता है और फिर वो ग्रे ग्रे ऐश रह जाता है। तो इसी वजह से CNG, PNG, these gaseous fuels are called cleaner fuels because they do not produce smoke on burning and do not leave any ash after burning. Cleaner fuels eco friendly होता है, मतलब वो पोल्यूशन क्रिएट नहीं करता है। तो यही सब चीज़ हम लोग को ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। जब कोल का कॉम्बशन होता है, कॉम्बशन मतलब ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जलना, बर्न होना, या लिख सकते हैं simply on burning coal we get a by product, एक एक्स्ट्रा प्रोडक्ट मिलता है जिसको ऐश बोलते हैं, जो नीचे में राख रह जाता है। तो ये ash golf balls, tennis rackets ये सबको फिल करने में काम आता है, मतलब अंदर में भर दिया जाता है ताकि वो हैवी बने। You'll have to learn this.
Next is fuels for transportation. Transportation में पहले इस तरह से स्टीम इंजन होता था, पानी गर्म किया जाता था कोयला जलाकर, कोल जलाकर, फिर उससे मशीन चलता था। लेकिन अब सीएनजी, फिर बाद में पेट्रोल डीजल आया, बाद में सीएनजी ज़्यादातर में चलने लगा। So vehicles like buses, car, scooters run on petrol और डीजल। लेकिन एरोप्लेन को रन करने के लिए बहुत हाई क्वालिटी का केरोसिन चाहिए होता है। इसी को बोला जाता है aviation turbine fuel, ATF. Buses, auto rickshaws और कार्स अब सीएनजी प्रेफर करने लगा, क्योंकि CNG vehicles have lower maintenance costs, ज़्यादा सर्विसिंग का प्रॉब्लम नहीं होता है और ज़्यादा एफिशिएंट होता है, ज़्यादा एनर्जी मिलता है बर्न करने से। और सीएनजी ग्रीन फ्यूल भी है, इसका मतलब वो पोल्यूशन भी कम करता है, इको फ्रेंडली है। तो इसी वजह से गवर्नमेंट ज़्यादा से ज़्यादा चाहता है कि सारा व्हीकल्स सीएनजी यूज़ करे। So this was the use of fuels for transportation. फिर fuels for generating electricity. Electricity कैसे बनता है? तो सबसे पहले पानी को, कोल को बर्न किया जाता है, उससे पानी गर्म होता है। जब पानी गर्म हो रहा है तो उससे स्टीम निकल रहा है, धुआँ निकल रहा है, वो स्टीम से जनरेटर चलता है। See, this is the process. Water gets heated up, steam produce होता है, स्टीम से टरबाइन घूमता है। टरबाइन मतलब एक व्हील के जैसा वो स्ट्रक्चर होता है। तो पानी जब बहुत, स्टीम बहुत फोर्स से यहाँ लगेगा तो ये गोल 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 घूमने लगेगा। इसके वजह से जनरेटर रहता है इससे कनेक्टेड और वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होता है। सो, सारा स्टेप्स एक एक करके लर्न करना है, बहुत सिंपल है। सबसे पहले कोल बर्न होगा, फिर पानी गर्म होगा, उसके बाद स्टीम प्रोड्यूस होगा, उसी स्टीम से टरबाइन रोटेट होगा जिससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगा। लेकिन ये इलेक्ट्रिसिटी का मेथड इको फ्रेंडली नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग कोल यूज कर रहे हैं। तो धीरे धीरे क्या कर रहा है, इसी टरबाइन को अब ऊपर से अगर पानी हाइट से गिराया जाता है, हाइड्रोइलेक्ट्रिक डैम्स जो डैम्स होता है वहाँ पर, तो इससे, इसके वजह से ये टरबाइन रोटेट करता है। तो यही होता है डैम्स में, हाइट से पानी गिराया जाता है टरबाइन के ऊपर, जिसकी वजह से जनरेटर से इलेक्ट्रिसिटी बनता है। वो मेथड इको फ्रेंडली है क्योंकि वहाँ कुछ भी बर्न नहीं कर रहे हैं तो पोल्यूशन नहीं हो रहा। और ये जो कोल से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं ना, इसको थर्मल इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं। थर्मल इलेक्ट्रिसिटी, जैसे पानी से होने से हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं, तो वैसे कोल या हीट से होने से थर्मल इलेक्ट्रिसिटी।
फिर इलेक्ट्रिसिटी का बहुत सारा सोर्स है, sun energy, solar energy, wind energy, ये सब सबको यूज करने का साइंटिस्ट लोग सोच रहे हैं। नेक्स्ट, फ्यूल्स एंड मशीन्स। पहले घर का बहुत सारा काम जैसे कपड़ा धोना, बर्तन धोना, स्पिनिंग, वीविंग, कॉटन से मतलब थ्रेड निकालना, ये सब सब कुछ हाथ से किया जाता था मैनुअली, लेकिन बहुत टाइम लगता था और बहुत टायरिंग है। तो अब धीरे धीरे मशीन्स का इस्तेमाल होने लगा इन सब काम में भी, क्योंकि वो सब कम टायरिंग होता है और काम जल्दी हो जाता है। Later on machines working through steam generated by burning coal were invented. तो जब स्टीम इंजन्स का इन्वेंशन हुआ तो कोल का डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गया। Railway, ships, power houses, factories सबको कोल का सप्लाई चाहिए था। तो कोल रिजर्व्स मतलब कोयला धीरे धीरे खत्म होने लगा। तो coal can not be replenished easily as nature takes a very long time to make it. Coal को फॉर्म होने में मिलियंस ऑफ ईयर्स लगता है, तो इतना जल्दी जल्दी यूज करेंगे तो वापस कहाँ से आएगा। तो इसका मतलब स्टीम इंजन के ऊपर हम लोग पूरे टाइम डिपेंडेंट नहीं रह सकते थे। इसी वजह से पेट्रोल और डीजल व्हीकल्स का इन्वेंशन हुआ, पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, ये सब। ओशन के नीचे से लिक्विड निकलता है, उसको बोलते हैं क्रूड ऑयल या पेट्रोलियम। इसी को साफ करके अलग-अलग प्रोडक्ट्स निकलता है। लेकिन धीरे-धीरे पेट्रोलियम रिजर्व्स भी खत्म होते जा रहा है, क्योंकि हम लोगों का नीड तो एवर इंक्रीजिंग है, हमेशा ही बढ़ते रहता है। तो फिर क्या होगा उसके बारे में हम लोग बाद में पढ़ेंगे इन द नेक्स्ट वीडियो।